तो लीजिए दोस्तों, SSC MTS वालों के लिए आ चुकी है बड़ी खुशखबरी। जी हां, जैसा कि आपको पता है कि अभी हाल ही में SSC MTS हवलदार का result जारी कर दिया है और इसके बाद जो इसकी CUT OFF थी वो भी यहां पर जारी कर दी गई है। तो ऐसे में अब कैंडिडेट परेशान है कि क्या वो पास हो पाएंगे या फिर फेल हो पाएंगे। अगर आपने अपने रॉ marks को चेक किया होगा तो आपको कंफर्म हुआ होगा कि आपका जो marks है वो CUT OFF के अंदर आ रहा है या फिर नहीं आ रहा है। लेकिन आपको बता दें कि इतना ही काफी नहीं है, अब आपको मिलने जा रही है एक और बड़ी खुशखबरी। जी हां, सभी को मिलेंगे इतने नंबर बिल्कुल फ्री में। अब फेल वाले भी हो सकेंगे पास। जी हां, क्या है Normlisation का आंकड़ा और कितना आपको मिल सकता है एक्स्ट्रा मार्क, कंप्लीट जानकारी आज के इस वीडियो में हम आपको प्रोवाइड कराएंगे। तो अगर आपका SSC MTS में कम marks भी है तो ये वीडियो आपके लिए काफी हेल्पफुल होगा। वीडियो को जल्दी से लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। नमस्कार दोस्तों, मैं Ravi सिंह और आप देख रहे हैं talk with Ravi YouTube channel. चलिए आज का वीडियो हम स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि अभी हाल ही में SSC MTS हवलदार का result जारी हो गया है और यहां पर जो CUT OFF जारी की है वो आपके स्टेट की, आपकी कैटेगरी की CUT OFF है। तो आपने आसानी से अपने स्टेट, अपनी कैटेगरी की CUT OFF को तो चेक जरूर कर लिया होगा। अगर नहीं चेक किया है तो एसएससी के ऑफिशियल वेबसाइट या फिर हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जाकर आसानी से इसका जो पीडीएफ है पूरा प्राप्त कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो अब देखिए, जैसे ही आपने यहां पर CUT OFF चेक कर लिया तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि CUT OFF में जो यहां पर आपको ये टोटल marks दिखाए जा रहे हैं, टोटल marks आपके किस प्रकार आने चाहिए। देखिए, जो आपने क्वेश्चंस को सॉल्व किया होगा, जो क्वेश्चंस आपके राइट होंगे SSC MTS एग्जाम में, तो उनका आपको जो marks मिलेगा वो होंगे आपके रॉ marks. इसके अलावा प्लस उसके अलावा कुछ आपको एक्स्ट्रा मार्क दिए जाएंगे। अब एक्स्ट्रा marks में कौन-कौन से आपको मिल सकते हैं, उसमें आपको एफएम के marks मिल सकते हैं, यानी कि जो क्वेश्चंस पर आपने ऑब्जेक्शन किया होगा या जो क्वेश्चंस एसएससी के थ्रू यहां पर गलत टाइप किए गए होंगे उनका आपको यहां पर फुल marks जो है वो देखने को मिलेगा। प्लस इसके अलावा यहां पर कुछ Normlisation के नंबर भी आपको दिए जाएंगे। तो यहां पर आपके रॉ marks, जो आपके रियल क्वेश्चंस के आंसर हैं, जो marks हैं वो, और जो यहां पर एक्स्ट्रा नंबर आपको दिए जाएंगे, ये टोटल marks मिलाकर ही आपके यहां पर बनते हैं टोटल marks, ठीक है ना। अब दोस्तों होगा क्या कि जैसे मान लीजिए कि अगर आप पंजाब के एसटी कैंडिडेट हैं तो आपका जो CUT OFF है वो इक्यासी दशमलव सात नौ सात दो एक गया है। तो टोटल marks अगर आपका इतना इससे या ज्यादा आ रहा है, यानी कि आपके रॉ marks और जो एक्स्ट्रा marks होंगे टोटल marks मिलाकर अगर आपका 81 पॉइंट या इससे ज्यादा आ रहा है तो आप एक क्वालिफाइड कैंडिडेट हैं। और जैसे ही आपका भी marks देखने को मिलेंगे, आपको बता दें कि 17/10/2022 को यहां पर जो marks है वो आपको देखने को मिल पाएंगे आपकी एसएससी की वेबसाइट पर। कैसे आप चेक करेंगे ये आपको आगे आने वाली वीडियो में विस्तार से बताया जाएगा। तो देखिए अब क्या है कि जो आपके टोटल marks होंगे वो टोटल marks अगर आपके इस जो यहां पर CUT OFF निकला है अगर उससे ज्यादा आ रही है तो यहां पर आप एक क्वालिफाइड कैंडिडेट हैं और आप अपने आगे की तैयारी शुरू कर सकते हैं। अब देखिए जरा बात कर लेते हैं कि अगर आपका जो आपने अपने रॉ marks चेक किए हैं, अगर रॉ marks चेक करने में जो आपका CUT OFF जा रहा है आपके स्टेट की, आपकी कैटेगरी का, अगर उससे 8 या फिर 10 marks कम भी आपका आ रहा है और आपको लग रहा है कि कहीं आपका सिलेक्शन रुक ना जाए, तो आपको घबराने की कोई भी जरूरत नहीं है, क्योंकि दोस्तों मैं आपको बता दूं कि अभी आपको मिलने जा रहा है यहां पर लगभग प्लस टेन marks. और वो कैसे मिल सकता है, देखिए अब मैं आपको समझा देता हूं विस्तार से। देखिए अभी क्या है कि कुछ क्वेश्चंस ऐसे ऐसे थे जिन पर यहां पर कैंडिडेट ने ऑब्जेक्शन किया था, तो उनका यहां पर अगर क्वेश्चंस एसएससी की तरफ से रियल में वो क्वेश्चन गलत हुए हैं तो यहां पर उन क्वेश्चंस के सभी कैंडिडेट को फुल marks दिए जाएंगे। तो यहां पर आपके दो से चार नंबर जो होंगे या फिर एक दो नंबर जो होंगे वो आपके फुल marks में मिल जाएंगे। और फिर जरा बात करते हैं यहां पर Normlisation की, तो Normlisation कितना तक मिल सकता है। देखिए मिनिमम जो Normlisation है वो आपका एक नंबर तक जा सकता है और एक नंबर से लेकर Normlisation का आपको पांच नंबर तक यहां पर दिया जा सकता है। हालांकि पिछला जो एसएससी का एग्जाम था उसमें जो हाईएस्ट Normlisation था वो आपका पांच नंबर तक था। तो यहां पर दोस्तों आपको एक नंबर से लेकर और पांच नंबर तक जो Normlisation marks है वो देखने को मिलेंगे। तो ऐसे में अगर आपके रॉ marks यानी कि जो CUT OFF है उससे अगर आपके रॉ marks अगर सात आठ या फिर दस नंबर कम भी आ रहे हैं तो आपको चिंता बिल्कुल भी नहीं करना है, क्योंकि अभी Normlisation और फुल marks जो आपको दिए जाएंगे एक्स्ट्रा marks, उनको मिलाकर हो सकता है कि आपके CUT OFF से ज्यादा जो marks है वो निकल जाएं और डेफिनेटली फिर आप एक क्वालिफाइड कैंडिडेट यहां पर बन पाएंगे। तो बस अभी आपको थोड़ा सा वेट करना है तब तक जब तक यहां पर आपके जो स्कोर कार्ड है वो देखने को नहीं मिलता है। तो वेट कीजिए सत्रह तारीख का, सत्रह अक्टूबर को आपका जो स्कोर कार्ड है वो अपग्रेड कर दिया जाएगा, जिसे आप आसानी से चेक कर सकेंगे और जिसमें आपको अपने सारे marks देखने को मिलेंगे। इसके अलावा कितना आपको एक्स्ट्रा marks मिला है यानी कि Normlisation वगैरह का marks, वो भी आपको एक्स्ट्रा अलग से वहां पर दिखाया जाएगा। तो दोस्तों उम्मीद हो कि आपको जानकारी अच्छे से समझ में आई होगी, तो आप चिंता बिल्कुल भी ना करें। अगर आपको यहां पर लग रहा है कि आपके marks जो है वो CUT OFF के करीब नहीं है तो थोड़ा सा वेट कीजिए, आपका यहां पर जब तक स्कोर कार्ड जारी नहीं हो जाता है। दोस्तों उम्मीद है कि आपको जानकारी पसंद आए। जानकारी पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए, ताकि एसएससी भर्ती या इससे रिगार्डिंग जो भी सटीक इन्फॉर्मेशन है वो आप तक सबसे पहले पहुंचती रहे। दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही, जल्द मिलते हैं एक और नए अपडेट के साथ में एक और नए वीडियो में।